Will business makes you rich मतलब ये हम लोग का एक कंसेप्ट होता है। आजकल इसको बहुत ज़्यादा प्रमोट किया जाता है कि जो business अगर आपको रिच बनना है, आपको पैसा वाला बनना है तो नाइन टू फाइव की जो जॉब छोड़िए, आपको business करना चाहिए। लेकिन ऐसा चीज़ें क्या है, मतलब क्या ये सच है कि आप जो business करेंगे वो उससे आप पैसे वाले बन सकते हैं? क्योंकि जो हम अपने चारों तरफ आजकल जो सोशल मीडिया या फिर हम किसी से बात करें, startup कल्चर और ये सारे कल्चर्स की बहुत ज़्यादा बात हुई है, लेकिन असलियत क्या है कि क्या आप business से एक्चुअली में रिच हो सकते हैं, इस पर बात करते हैं दोस्तों। क्योंकि मैंने पर्सनली मैं खुद भी business करता हूं और मैंने एक डिसेंट money earn किया है इस business से, लेकिन मैं ये मेरा जो मिशन है, मैं जो लोगों को ये बताना चाहता हूँ, अगर आप ध्यान देंगे तो इसी से रिलेटेड एक और वीडियो भी रहा है मेरा जो बात करता है बिजनेसेस के बारे में ही और ये रिचनेस के बारे में ही। लेकिन मुझे ऐसा लगता है इस पर और क्लैरिटी की ज़रूरत है, क्योंकि क्या हुआ है कि आज के कल हर चीज़ एक फैशन की तरह आता है और इन द सेम वे ये जो entrepreneurship का ट्रेंड है, जो स्टार्टअप्स का ट्रेंड है, वो भी एक प्रकार से फैशन की तरह हम लोगों में आ रहा है। और हम इस बात को कई बार हम बिजनेसेस में investment कर रहे हैं या फिर हम इतनी एक्सपेक्टेशन से एंटर कर रहे हैं कि आ, आ, कि बस हम business करेंगे और like we would be someone like जो कोट सूट वूट पहनकर एक मॉडर्न सी स्पोर्ट्स कार लेकर हम घूमने लगे। लेकिन फ्रेंड्स, ये जो सच्चाई है वो थोड़ा सा अलग है। इसके पहले जो सबसे बड़ी जो सच्चाई एक्चुअली में दोस्तों ये वो है कि जो 90% business है ना दोस्तों, वो तीन सालों के अंदर में बंद हो जा रहे हैं। अब समझ लीजिए 90% business में एक बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत बड़ी नंबर है। ये जो तीन ये जो तीन सालों में जब बंद हो जा रही है, कहने का मतलब ये है कि उन तीन सालों में उस business ने ट्राई तो किया था, पैसे तो लगाए थे और एंड ऑफ द टाइम वो जो business है वो ख़त्म हो गई। दैट मीन्स यही है कि हम जैसा सोचते हैं कि जब भी हम business करेंगे और वो सक्सेसफुल हो जाएगा, ऐसा है नहीं। और बचे हुए जो 10% business भी है वो ज़रूरी नहीं, वो आगे के पाँच या दस सालों के अंदर में आउट ऑफ business हो जाती हैं। दैट मीन्स ये बिल्कुल ज़रूरी नहीं है कि अगर आप business खोलते हो तो आप की जो रिचनेस है, आपकी जो वेल वेल्थ है वो गारंटीड आपकी बढ़े। रादर अगर आप देखेंगे कि अमेरिका का एक सर्वे था, इंडिया का तो डेटा नहीं है, कि वहाँ पर जो एक एंटरप्रेन्योर है उनकी जो एवरेज जो है, कुछ लोग ज़्यादा कुछ लोग कम कमाते होंगे, तो सिक्सटी थाउजेंड डॉलर पर एनम की इनकी सैलरी रही है, अर्निंग रही है अमेरिका में। और जो जो एम्प्लॉय हैं जो नौकरी करते थे उनकी फिफ्टी थाउजेंड डॉलर रही है। अब अगर डेटा टू डेटा आप देखोगे तो आपको लगेगा कि यार yes entrepreneurs are earning good, लेकिन याद रखिएगा मुश्किल से 10 या 20 परसेंट एंटरप्रेन्योर्स हैं वो ज़्यादा earn करते हैं, इतनी ज़्यादा earn करते हैं और 80 परसेंट फिफ्टी थाउजेंड डॉलर से भी कम earn कर रहे हैं। दैट मीन्स जॉब वाले जो है वो ज़्यादा पैसा कमा रहे हैं एज कंपेयर टू एंटरप्रेन्योर। सिर्फ 10-15 परसेंट वो इतना पैसा कमाते हैं कि एवरेज को अप तो जरूर कर रहे हैं, मतलब mathematically it seems like that entrepreneurs are really earning good, बट जो 90 परसेंट जो एंटरप्रेन्योर्स हैं वो एक्चुअली उनकी जो फिफ्टी थाउजेंड डॉलर है उससे भी कम है। हालांकि जैसे अमेरिका में भी एक समय था कि अगर आपको अमेरिकन ड्रीम अगर पूरी करनी है तो you need to be a businessman, you need to be entrepreneur. उसी हिसाब से आजकल जैसे इंडिया और ये अमृत काल वगैरह जो चीज़ें चल रही, तो उसमें ऐसा लगता है कि अगर आपके पास startup है तभी आप सब कुछ हो, नौकरी वोकरी आजकल बहुत ज़्यादा उसको उतना कंसिडर नहीं किया जा रहा है। तो ये एक चीज़ है जिस पर आपको ध्यान देना चाहिए कि इतना वो नहीं है कि आप ने बस business खोला और आप उसमें पैसे कमाने लग गए, ऐसा नहीं है। इसके अलावा जो सेकंड मुझे ऐसा लगता है कि जो रिचनेस है जो दिखाया जाता है, जो हम न्यूज़पेपर में पढ़ते हैं, अगर आपने देखा होगा, मेरे लिए तो काफ़ी फ्रस्ट्रेटिंग रहता है वैसा सारा न्यूज़। ठीक है, किसी की स्ट्रगल को उसमें शो करते हैं, बट न्यूज़ ना, न्यूज़पेपर ना जो सिर्फ सक्सेस है, मतलब एक एक्सट्रीम को ही हाईलाइट करता है, चाहे आप न्यूज़पेपर ले लो, सोशल मीडिया ले लो, कोई भी चीज़ है। आपने देखा होगा कि उन्होंने इतने से एक छोटे से कमरे से शुरू किया, आज है सौ करोड़ का business, या ऐसे ऐसी परिस्थिति आई और इस पर, पर, पर जो उनके जो जो प्रॉब्लम था उसको उन्होंने आपदा को अवसर में बदल दिया। इस प्रकार से सारी चीज़ें जो रहती हैं, हो सकता है वो सही होगा, हो सकता है उन्होंने चीज़ों को उतनी अच्छी बनाई होगी, लेकिन याद रखिएगा मैक्सिमम टाइम में जो चीज़ें हैं, जो असलियत जो एक बिजनेसमैन जो जानता है, वो सारी चीज़ें एग्जैजरेटेड रहती है। सौ करोड़ की business वो वैल्यूएशन की बात होती है वो कई बार तो, और वैल्यूएशन आप समझ सकते हो कि वो एक प्रकार की है कि एक ज़मीन का टुकड़ा, एक प्लॉट है, तो कोई बोलता है कि ये दस लाख की ज़मीन है, तो उसको कोई दूसरा जो है वो अपने हिसाब से तेरह लाख की भी ज़मीन बोल सकता है। तो सबसे बड़ी बात तो यही है, ये जो startup कल्चर पे जो वैल्यूएशन के जो सिस्टम शुरू हुआ है, ये बहुत ही लोगों को रॉन्ग आइडिया देता है और बहुत गलत एक्सपेक्टेशन सेट करता है। तो ये जो रिचनेस वगैरह जो दिखाया जाता है वो थोड़े बहुत ही ऐसे हैं। अगर अदरवाइज देखा जाए तो मैं अपने जो पर्सनल एक्सपीरियंस से वो बता रहा हूँ कि मैक्सिमम जो business है वो ऐसा उतने रिच नहीं, वो एक प्रकार से ठीक है, वो अपने खर्चे चला लेते हैं, but all those that we see are really exaggerated. उसके सा, साथ ये भी बात है कि हमको लगता है कि business स्टार्ट कर देना इट्स ऑल अबाउट, भाई साहब business स्टार्ट करना बहुत एक्सपेंसिव चीज़ें हैं। जिस दिन से आप पहला business जिस दिन से आप प्लान करते हो और अपना पहला ताला खोला अपने business का, को, को, आपकी इनकम की कोई गारंटी नहीं है, आपका कब कस्टमर आएंगे, कब आपको business देंगे। और ये जो मैं कह रहा हूँ ना, स्पेशली small business के टर्म पे ज़्यादा बोल रहा हूँ, बड़ी business तो ऐसा है कि investor वगैरह ढूंढ के जो भी है वो कर लेंगे, मैं लेकिन मैं small business, क्योंकि आपको ये भी समझ आना चाहिए कि इन्वेस्टर्स वगैरह इतना ईजी नहीं है कि आपके आइडियाज़ पे, सबसे बड़ी बात तो आइडिया इतनी यूनिक सबको मिले ये कोई बात नहीं होती है। हम एक चलती हुई business की कॉपी यूजुअली हम खोलते हैं और उस पर सोचते हैं कि हम बेहतर कर सकें, तो बहुत चांसेस है कि हमको investment ही ना आए।
अब investment नहीं आएगा फिर भी हमको अपने घर के पैसे से, अपने सेविंग्स से पैसे चलाना है। तो जिस दिन आपने पहला आपने रेंट लिया या कुछ भी किया, आपकी जो एम्प्लॉयज़ रख रहे हो, सब रख रहे हो, तो आपकी जो business है वो खर्चा तो शुरू कर देता है, इनकम की कोई गारंटी नहीं है। और अगर आप जब business के खर्चे लिखने शुरू करेंगे, वो इतनी एक्सपेंसिव होती है business चलाना कि आपकी जो भी अर्निंग होगी, आ, मेरा तो ये मानना है कि कई बार ऐसा most of the time situation ये है तो होता है कि आप कम प्रॉफिट तो छोड़िए, आपके पास जो वेल्थ था वो उल्टा कम हो जाता है, मतलब आप रिच बनने की जगह पुअर हो जाते हैं if your business runs bad. तो ये चीज़ें हैं कि business इन इटसेल्फ एक बहुत एक्सपेंसिव प्रोसेस है और हमको बहुत सोच समझकर और सबसे बड़ी चीज़ है मेंटली प्रिपेयर्ड होकर business में एंटर करना चाहिए। इसके अलावा ये है कि एक अनसीन वेरिएबल्स हैं, मतलब हम business world में देखिए, अगर कोई गवर्नमेंट जॉब है तो, तो कहा जाता है कि उसके सबसे ब्यूटी यही है कि वो कुछ भी हो उसमें चीज़ें फिक्स है। जैसे अभी कोविड आया तो प्राइवेट जॉब्स चली गई थी, बिजनेसेस कई बंद हो गए, बट गवर्नमेंट में लोगों को सैलरी मिलती रही। जॉब्स, प्राइवेट जॉब्स एक हद तक फिर भी मेंटेन रही और ये जो बिजनेसेस हैं, लेकिन जैसे कि इतनी मतलब किस किसी ने नहीं सोचा रहा होगा कि कोविड वगैरह जैसी चीज़ें आ जाएंगी, बट वो आई और बहुत सारे business आज भी, मतलब तीन साल हो चुके हैं, 2020 में लॉकडाउन हुआ था, कोप अप नहीं कर पाई हैं उन पर्टिकुलर उस उस शौक से। मुझे रोज़ लोग मिलते हैं जो बात करते हैं और बहुत सारी चीज़ें तो ऐसी हो गई हैं कि उसके वजह से चेंज हो गई है। जैसे मैं एजुकेशन फील्ड में मेरा business है and it has drastically change, लोगों की ऑनलाइन की तरफ ज़्यादा चली गई। चलिए ऑनलाइन तक तो ठीक है, लोगों का जो नॉर्मल जो डिग्रीज वगैरह पे जो भरोसा था, ये सारी जो चीज़ें हैं वो भी काफ़ी हद तक बदल गई हैं। What I mean to say कि आप इतनी वेरिएबल्स होती हैं business में कि आप डिफाइन नहीं कर सकते कि कब सिचुएशन अच्छा रहेगा, कब। बहुत ज़्यादा चीज़ें लक पर चलते रहती है। आ, जैसे ये जब हमको लगा कि कोविड तो चलो चीज़ों को सिचुएशन को ठीक कर ही रही है, उसी समय ये यूक्रेन रशिया वॉर हो गया। अब यूक्रेन रशिया वॉर हो जाने से ये हुआ कि इन्फ्लेशन बढ़ गई, आरबीआई ने अपने इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिए, बैंक्स लोन्स देना बंद कर दिए, लोगों के पास पैसे आने कम हो गए और इसके वजह से ओवरऑल इकोनॉमी ही बंद नीचे होने लगी। तो आप देखिए मतलब कितनी ज़्यादा वेरिएबल्स के बीच में हमको वो business करना पड़ता है। तो ये जो business है मतलब इसके लिए इतना मेंटली स्ट्रांग होना पड़ता है। और जो हम इस सपने के साथ जाते हैं ना कि हम पैसे वाले बन जाएंगे, स्पोर्ट्स कार में घूमेंगे, हमेशा फ्लाइट में रहेंगे, महंगे होटल में रहेंगे, मुझे कई बार लगता है फ्रेंड्स ये जो है ये नौकरी वाले ज़्यादा अच्छा कर लेते हैं। मैं अपनी स्टोरी, आप ये बस सोचिए कि मेरा पर्सनल का ऐसा स्टोरी है। I think अगर कोई बिजनेसमैन वाले देख रहे होंगे इसको और अगर आप अपने आप को रिलेट कर सकते हो तो आप प्लीज़ कमेंट करिएगा और देखिएगा कि ये सिचुएशन, और बताइए लोगों को कि ये सिचुएशन सही है कि नहीं। क्योंकि मैं जो चाहता हूँ, मैं ये नहीं चाहता कि लोग business ना करें, बट मैं ये चाहता हूँ, क्योंकि मैंने अपने आसपास समय में बहुत देखा कि कई लोगों ने business ओपन किया, बहुत खर्च किए, एंड साल भर भी नहीं चला पाते, उसको क्लोज करते हैं। तो it gives lot of pain basically, क्योंकि इतने खर्चे जो हुए हैं वो मुझे मालूम है एक साल में कभी रिकवर नहीं हो सकते और वो बंद कर रहे हैं। तो इसमें दो प्रॉब्लम होती है, एक तो हम बिज़नेस को समझे नहीं रहते और कई बार समझ तो भी गए रहते हैं तो हमारी माइंडसेट करेक्ट नहीं होती, हमको लगता है कि दो साल में करोड़ों का टर्नओवर होना शुरू हो जाएगा, तीन साल में, ऐसा कुछ नहीं होता है। बहुत पेनफुल, पेनफुल चीज़ें हैं। इसके अलावा लगता है कि अगर सिर्फ प्रॉफिट होता रहेगा उसी से हम अमीर बन जाएंगे, तो दोस्तों ऐसा है कि पैसा कमाना एक चीज़ है, पैसा बचाना और उसको यूज़ करना एक अलग चीज़ है। मैं अपने कॉलेज टाइम में या फिर जब बिज़नेस शुरू किया था ना, तो एक कोट बड़ा पॉपुलर था that savings never makes you millionaire. और फ्रेंड्स ये इसको मैंने फॉलो किया और मैं बता रहा हूँ कि मेरे जैसा मतलब बेवकूफ़ कोई नहीं रहा होगा कि मैंने इस चीज़ को माना कि savings never make you millionaire. ठीक है, सेविंग्स हमें मिलियनेयर बिलियनियर नहीं बनाएगा, बट सेविंग्स करें और उसको प्रॉपर investment करें, उस वो ज़्यादा ज़रूरी होता है टू बी वेल्दी। कम कमाओ लेकिन उस पैसे को सेंसिबल यूज़ करो, ये ज़्यादा ज़रूरी है। कुछ बिजनेसेस होती हैं, जैसे मैंने भी अपने बिज़नेस टाइम में ऐसा भी समय देखा है जिसमें बहुत पैसे आते हैं, लेकिन उस पैसे को मैं यूज़ कैसे कर रहा हूँ, कहाँ कर रहा हूँ, फाइनेंशियल मेरे पास नॉलेज है कि नहीं है, ये ज़्यादा ज़रूरी होती है rather than just to make a profit. तो आप प्रॉफिट कमा रहे हो उसका ये मतलब नहीं कि आप वेल्दी बन जाओगे। सो, इस पर भी है कि हमको फाइनेंशियल नॉलेज रहना चाहिए कि आ, हम इसको कैसे आ, इसको हम यूज़ करें जो भी प्रॉफिट्स आ रहा है। एल्स हम ये सोचें कि बस आएगा और खर्च करते रहें लोगों को दिखाने के लिए कि I have a this business of this magnitude, और सोचेंगे कि हमारी वेल्थ क्रिएशन होता रहे, तो शुरू में तो बहुत अच्छा लगेगा, but as you grow you will start feeling the heat of that. आपको स्ट्रगल उसकी uh, जो है वो समझ में आने लगेगी। इसके अलावा जो मेरे ख्याल से लास्ट जो है वो है कि जो वेल्थ है वो जो जो हम जो पैसा देखते हैं, लोग जो पैसा बना रहे हैं वो एक्यूमुलेटेड सोर्स है और मल्टीपल सोर्स से जो लोगों की इनकम है वो ज़्यादा बेटर पैसा कमा पा रहे हैं। कहने का मतलब ये है कि जब आप बिज़नेस में एंटर करते हो और सोचते हो कि इसी बिज़नेस के भरोसे जो है आप जो है ये वेल्थ क्रिएट कर लोगे, तो बहुत गलतफहमी है, क्योंकि बिज़नेस जैसे मैंने कहा वो बहुत वेरिएबल्स पे डिपेंड करता है, इसलिए आपके मल्टीपल चैनल होने चाहिए। और जो हम देखते हैं जिन लोगों के पास पैसे हैं तो हमको बाहर से ये लगता है कि उन्होंने इस पर्टिकुलर बिज़नेस से पैसा कमा लिया, बट आप उनसे पूछिएगा, देखिएगा उनके पास या तो एक्यूमुलेटेड वेल्थ रहा होगा जो आप उन्होंने इनहेरिट किया होगा आ, अपने फैमिली से या कहीं से, या फिर उनकी मल्टीपल सोर्स ऑफ अर्निंग रही होगी, तब जी कहीं जाकर वो उतना वेल्थ क्रिएट कर पाते हैं।
आ, ये बहुत आ, हुआ है, ये मैं भी पहले ऐसे ही सोचा करता था और आज मेरी भी जो एफर्ट है वो इसी प्रकार की हमेशा रहती है, क्योंकि ये मैंने पर्सनली बहुत फील किया है कि जो मैक्सिमम business होती है वो सीजनल होती है और नॉन सीजन, क्योंकि जैसे मैंने कहा business तो एक्सपेंसिव है, उसको तो चलाते ही रहना, आपके खर्च तो कभी सीजन नहीं देखते, बट इनकम जो है वो बहुत सीजनल होता है। और इसके वजह से हम बस ये सोच ले कि business ओपन किए रिच बन गए, तो ऐसा होता नहीं है। हालांकि देखो business कुछ चीज़ों की तो गारंटी देता है, भले रिचनेस की गारंटी नहीं देता, जैसे कि आपकी फुलफिलमेंट, आपको एक अच्छा लगने लगता है कि जो मैं कर रहा हूँ, जो मैं करना चाहता था वो कर रहा हूँ। फ्रीडम आपको मिलती है, आपकी क्रिएटिविटी यूज़ करने को मिलता है, आपके आपके कॉन्टैक्ट्स, नेटवर्क्स ये बहुत अच्छे से डेवलप होते हैं। लेकिन business करना चाहिए, लेकिन जिस मेरा जो कहना है कि जॉब्स को जिस तरीके से डेमोनाइज कर दिया गया है और business को जितना ज़्यादा ग्लोरीफाई किया जाता है, चीज़ें उन दोनों के बीच में है। जॉब उतनी बुरी नहीं है, business उतना भी ग्लोरी ग्लैमरस नहीं है, चीज़ें दोनों जो है वो इसके बीच में है। तो कोई भी जो इस वीडियो को देख रहा है और business की जो प्लानिंग कर रहे हैं, वो सारे एस्पेक्ट्स को देखो और अपने माइंडसेट को बहुत स्ट्रांग रखो कि बहुत ज़्यादा एडवर्सिटी आ सकती है, तो उस एडवर्सिटी पे हमको कैसे सस्टेन करना है। सबसे इम्पॉर्टेंट है कि आपको जो ओवरऑल कॉस्ट है business का जितना हो सके कम रखें, जो आपकी जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो हमेशा हाई रहे, तो ये business और उस जो भी paisa earn किए हैं उसका एक हिस्सा जो है कहीं investment वगैरह में यूज़ करें। ऐसे टाइम में कि बाय चांस कभी कुछ ज़रूरत पड़े तो वो जो है फैमिली के लिए या कहीं आउट ऑफ business भी होते हैं तो वो आपके बैड टाइम्स में वो काम आए। और अगर जॉब्स भी कर रहे हैं तो सेम फाइनेंशियल सेंस जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो जस्ट और सोच समझ कर हमको business स्टार्ट करना चाहिए। तो फ्रेंड्स ये मेरा एक एफर्ट है, इस पर्टिकुलर वीडियो में देखिएगा ना मैंने कोई म्यूज़िक डाला है बैकग्राउंड पे, ना कोई खास एडिटिंग की है, कुछ है। मेरे जो बाकी वीडियोस हैं, कुछ वीडियोस एक ही सेगमेंट है जिस पे वो सारी चीज़ें होती हैं, बट इसमें मैं एकदम मन की बात जो भी सामने आ रहा है मैं वो करता हूँ, क्योंकि मैं खुद भी business ट्राई करता हूँ, मैं मैं खुद भी business कर रहा हूँ एंड जो मैंने परेशानियाँ झेली हैं और ये मैं बता रहा हूँ एज अ मिडिल क्लास आप कह लीजिए, और मेरे फैमिली में तो किसी को business का कोई एक्सपीरियंस नहीं था, तो ना ही फैमिली वैसा सपोर्टिव रहा ना कुछ, और उस बीच में जो business करके मैंने जो प्रॉब्लम्स झेला है और मैंने जो आसपास जो लोगों को स्ट्रगल करते देखा है उसको मैं आपके सामने शेयर कर रहा हूँ। आप इस पर्टिकुलर चीज़ों के बारे में क्या कहते हैं, अगर आपका कोई एक्सपीरियंस है तो कमेंट बॉक्स पे करिए, या फिर आपके मन में ऐसा कुछ सवाल है business को लेकर या वेल्थ को लेकर तो उसका भी आप क्वेश्चंस कर सकते हैं। ये जो चमकता हुआ जो दुनिया है उससे दुनिया बहुत अलग है, बस हमको ये दिखाया जाता है कि वो ऐसा है क्योंकि हम उसके लिए एक्साइट होते हैं। तो फ्रेंड्स हम सबको ग्रो करना है, बट ग्रो सेंसिबल वे में करना है, नहीं तो कई बार ज़्यादा तेज़ी बढ़ने के चक्कर में चीज़ें उल्टी हो जाती हैं। होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आप नए हैं तो, मुझे क्योंकि आपकी सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है।
वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और लगता है कि किसी कोई फ्रेंड है जिसको इस वीडियो की ज़रूरत है, उसको काम आ सकता है, तो प्लीज़ शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए keep growing, keep watching this YouTube on my channel.